हर कदम बिखरा के अपना खून, अपनी बोटियां, जब शहीदों ने बचाई कारगिल की चोटियां। कारगिल की चोटियों में भारतीय सेना का शौर्य लहू के रूप में अनंत काल तक चमकता रहेगा। कारगिल की इन्हीं चोटियों में Himachal के वीर बलिदानियों की शौर्य गाथा भी पत्थरों पर अमिट छाप के साथ साथ यहाँ की मिट्टी के कण कण में लिपटी हुई है। Himachal के वीर मेजर परमवीर चक्र विजेता सोमनाथ शर्मा ने जिस परंपरा की नींव रखी थी, उसे कैप्टन विक्रम बत्रा, कैप्टन सौरव कालिया जैसे वीरों ने अभेद मजबूती दी है। कारगिल विजय दिवस पर Himachal के वीरों की स्मृति बरबस ही हो आती है।
शहीदों की याद में जो है यहाँ पे कार्यक्रम रखा गया। हर साल की भांति जो है आज शिमला में भी उनको याद किया गया, जो हमारे शहीद हैं उनको याद किया गया, उनको जो है हम अपनी तरफ से श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। और जिनके जिन शहीदों की वजह से मैं समझता हूँ कि Himachal से सबसे ज़्यादा शहीद करीबन पाँच सौ सत्ताईस लोग शहीद हुए थे, जिसमें अधिकतर जो है हमारे Himachal प्रदेश के थे। और मैं समझता हूँ सभी सभी की वजह से जो शहीद हैं और जो सर्विंग भी लोग हैं आर्मी आर्मीज़ में और फोर्सेस में, अब विमेन फोर्सेस में तीनों, उनकी वजह से जो है हम खुली सांस जो है अपने देश में ले पा रहे हैं। मैं उनका आभारी हूँ और धन्यवादी हूँ।
हर साल छब्बीस जुलाई को कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में पाकिस्तान की नापाक हरकतों का भारतीय सेना ने मुंहतोड़ जवाब दिया था। इस युद्ध में Himachal प्रदेश के भी कई वीर सपूतों ने अपनी प्राणों की आहुति देकर मां भारती की रक्षा की थी और इस युद्ध में देश के पाँच सौ सत्ताईस जवानों ने बलिदान दिया था। छोटे से राज्य Himachal के बावन वीरों ने भी अपने प्राण न्यौछावर करके पहाड़ जैसा शौर्य दिखाया था। इनकी कुर्बानियां कारगिल की चोटियों पर अंकित हैं। यही वजह है कि Himachal को देवभूमि के साथ साथ वीर भूमि भी कहा जाता है। कारगिल युद्ध में सेना के सर्वोच्च सम्मान में चार परमवीर चक्र समेत अनेकों चक्र इस वीर भूमि के वीरों के कंधे पर सुसज्जित हैं। कारगिल युद्ध में शहादत पाने वाले कांगड़ा जिले के पंद्रह जवान, मंडी के दस, हमीरपुर के आठ, बिलासपुर के सात, शिमला के चार, ऊना, सोलन और सिरमौर के दो दो, चंबा और कुल्लू जिले से एक एक जवान ने अपने प्राणों की आहुति दी थी। कारगिल युद्ध में अहम भूमिका निभाने वाले विक्रम बत्रा को कोई कैसे भूल सकता है। ऑपरेशन विजय विक्रम बत्रा की अगुवाई में शुरू हुआ है और इस युद्ध में कैप्टन विक्रम बत्रा ने सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। दरअसल पहले जून उन्नीस सौ निन्यानवे को विक्रम बत्रा की टुकड़ी को कारगिल युद्ध में भेजा गया। हम्प और राकी नाब स्थानों को जीतने के बाद विक्रम को कैप्टन बना दिया गया। इसके बाद श्रीनगर लेह मार्ग के ठीक ऊपर सबसे महत्वपूर्ण इक्यावन चालीस चोटी को पाक सेना से मुक्त करवाने की जिम्मेदारी कैप्टन बत्रा की टुकड़ी को मिली।
बड़ी निडरता से शत्रु पर धावा बोल दिया और दुश्मनों को मार गिराया। कैप्टन विक्रम बत्रा ने जब इस चोटी से रेडियो के जरिए अपना विजय उद्घोष ये दिल मांगे मोर कहा तो सेना ही नहीं बल्कि पूरे भारत में उनका नाम छा गया। इस दौरान विक्रम के कोड नाम शेरशाह के साथ ही उन्हें कारगिल का शेर की भी उपाधि दी गई। युद्ध के दौरान आमने सामने की भीषण लड़ाई में कैप्टन विक्रम बत्रा गंभीर रूप से जख्मी हो गए। इसके बाद भी वे रेंगते हुए दुश्मनों पर ग्रेनेड फेंक कर उनको मौत के घाट उतार दिया, लेकिन बुरी तरह घायल होने के कारण कैप्टन विक्रम बत्रा शहीद हो गए। इस युद्ध में देश की महत्वपूर्ण चोटी तो पर विजय हासिल कर ली, लेकिन देश ने अपने जाबाज जवान को खो दिया। उनकी इस बहादुरी के लिए भारत सरकार ने मरणोपरांत कैप्टन विक्रम बत्रा को सर्वोच्च और सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार परमवीर चक्र से सम्मानित किया। शहीदों की शहादत को हर साल विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी कड़ी में देश भर में जवानों को श्रद्धांजलि दी गई और वीरों को याद किया गया। शिमला से कमल ठाकुर, हमीरपुर से जसबीर कुमार, ऊना से अमित शर्मा, Surya Samachar.